Hi everyone, welcome और welcome back to my channel Anushka Anu. And मैंने इस वीडियो में ये I look create किया है। सो, अगर आप ऐसा मेकअप लुक अचीव करना चाहते हैं आई का, तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों और फ्रेंड के साथ शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना भी ना भूलें। So without wasting a time, let's get started.
सबसे पहले अपने ट्रांजिशन कलर के लिए मैं ये ऑरेंज शेड लेकर के एक स्मॉल ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करूंगी। आउटर we से इनर we की तरफ मैं प्लेस कर रही हूँ एंड इसे अच्छे से ब्लेंड करूंगी। ब्लेंडिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी आई शेडो को लगाने के लिए। अगर आप अच्छे से ब्लेंड करते हैं तभी आपके आई शेडो अच्छे से पॉप होते हैं, उसके कलर एंड अच्छे से आपके आंख पे दिखते हैं, आई मेकअप का लुक बहुत अच्छा क्रिएट होता है। सो गाइस, इसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर लेती हूँ पहले। नेक्स्ट मैं रेड लिपस्टिक की हेल्प से अपने आउटर we पे प्लेस करूंगी एंड then inner we की तरफ और ब्रश की हेल्प से इसे अच्छे से ब्लेंड करूंगी। ये I look मैं स्पेशली क्रिसमस के लिए कर रही हूँ, red with green eye shadow. Then इसे ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करूंगी एंड ये लिपस्टिक अच्छे से ब्लेंड हो जाती है मेरे आई पे। नेक्स्ट मैं कलर को थोड़ा और डार्क करने के लिए आई शेडो पैलेट से एक रेड शेड ले रही हूँ, then इसे आउटर we पे प्लेस करके ब्लेंड कर रही हूँ। कट क्रीज के लिए मैं ओलिविया का कंसीलर एक ब्रश की हेल्प से अपने क्रीज लाइन पे प्लेस्ड करूंगी। आईज जब आप खोलते हैं तो आपको एक लाइन दिखती है, उसी लाइन तक आपको ये कंसीलर प्लेस्ड करना है। ये मैं इसलिए कर रही हूँ because मुझे इसके ऊपर एक ग्रीन शेड का आई शेडो प्लेस्ड करना है। नेक्स्ट मैं इसी पैलेट से ग्रीन शेड का आई शेडो लूँगी उसी ब्रश की हेल्प से एंड then मैं इसे प्लेस्ड करूँगी जहाँ पे मैंने कंसीलर लगाया था, अप्लाई किया है। नेक्स्ट मैं न्यू ब्रश लेकर दोनों आई शेडो को अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी ताकि कोई भी हार्श लाइन ना दिखे। एंड मैं अपने आई शेडो पे जो मैंने ग्रीन लगाया है उस पर मैंने मैं ग्लिटर आई शेडो लगा रही हूँ ताकि थोड़ा और पॉप आउट हो मेरा कलर।
Then मैं फिर से अपने ट्रांजिशन कलर पे जो मैंने आई शेडो प्लेस्ड किया था उसी शेड को लेकर मैं एक ब्रश की हेल्प से दोनों आई शेडो को ब्लेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट मैं टिंटन के मस्कारा को लेकर अपने आईलैश पे अच्छे से लगा रही हूँ। गाइज ये बहुत अच्छा मस्कारा, ये मैंने लोकल मार्केट से एक साल पहले लिया था एंड आप डिफरेंस देख सकती है दोनों आंखों में। नेक्स्ट मैं इस I look के साथ एक विंग लाइनर बना रही हूँ। एंड गाइज मैं कोई प्रो नहीं हूँ विंग लाइनर लगाने में, मेरे से भी गलती हो जाती है, बट आप कमेंट में बताना कि मैंने लाइनर कैसा लगाया है। नेक्स्ट मैं लोअर लैसेस को थोड़ा स्मोक आउट दिखाने के लिए सेम रेड लिपस्टिक को प्लेस करूंगी स्मॉल ब्रश की हेल्प से। कलर को थोड़ा और डार्क करने के लिए मैं सेम आई शेडो पैलेट से वही रेड कलर को लेकर फिर से अपने लोअर लैसेस पे प्लेस कर रही हूँ। नेक्स्ट अपने इनर कॉर्नर को हाईलाइट करने के लिए सेम आई शेडो पैलेट से एक गोल्डन कलर को स्मॉल ब्रश की हेल्प से प्लेस कर रही हूँ। So guys this is my final eye makeup look for Christmas party. And अगर आप भी चाहें तो इस I look को क्रिएट करके क्रिसमस में जा सकते हैं। And I hope you all will like this. And guys अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट की रिव्यू चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, मैं उसका रिव्यू अगले नेक्स्ट वीडियो में करूंगी। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, see you soon. And guys please मुझे सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को।